Navratri में लोग तरह तरह की सेवा साधना करते रहते हैं, तो आपको एक मंत्र की साधना बताने जा रहे हैं जो स्वप्न में सिद्धि जिसको कहा गया है। दुर्गा सप्तशती का ये मंत्र है और ये मंत्र बहुत ही पावरफुल है। कीलन का जो उत्कीलन विधि है वो हम लाइव में बता चुके हैं, आप कैसे उत्कीलन कर सकते हैं, तो आप लाइव को जा करके देख सकते हैं। और जो लोग इस स्वप्न को सिद्ध करके माता रानी से या किसी भी इष्ट से सपने में अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में जानना चाहते हो, स्वयं के बारे में जानना चाहते हो, तो इस मंत्र के कुछ नियम रहते हैं, कुछ विधि रहती है। मंत्र आपको स्क्रीन पर भी मिल जाएगा लिखा हुआ। तो कुछ इसके अनुष्ठान आपको करने पड़ते हैं मंत्रों के, और कुछ इसकी थोड़ी सी नियम रहते हैं, विधि रहती हैं। देखो, जो बच्चे दरबार से जुड़े हैं उनको तो नियम विधियों का पता ही है कि कोई भी साधना के नियम क्या रहते हैं और किसी भी मंत्र का अनुष्ठान। देखो, ये एक वैदिक मंत्र भी कह सकते हो इसको, क्योंकि वेदों और पुराणों में से ही निकला है। मार्कंडेय पुराण में से जो है दुर्गा सप्तशती निकली और दुर्गा सप्तशती में ही ये मंत्र है जो संपुटन लगा करके अंकित किया गया है उसके अंदर। तो अगर हम पूर्ण श्रद्धा भाव से माता रानी की जोत जला करके इस मंत्र को सिद्ध करते हैं तो हमें सपने में जैसे हम अपनी पूछा निकाल सकते हैं कि जैसे हम दरबार लगाते हैं दूसरों के बारे में पूछा निकाल सकते हैं कि हमें केवल जब ये मंत्र सिद्ध हो जाता है अरदास लगा के सोना होता है कि मुझे आ, किसी भी विषय के बारे में जो भी आपको सिद्धि प्राप्त होती है कि हे माता रानी मुझे इस विषय के बारे में बताइए, श्री दुर्गा माता का मंत्र है। अब अगर आप उस मंत्र के बारे में किसी भी चीज़ के बारे में आप अरदास लगाते हो तो वो जो चीज़ है उसके बारे में आपको सपने में दिखाई देता है। और सपने में ये नहीं होता कि स्वपन सिद्धि में बिल्कुल आपको एक्यूरेट चीज़ पता लगेगी। स्वप्न में आपको एक जैसे फिल्म की तरह चित्रों की तरह दिखाया जाता है, उसके संकेत आपको समझने पड़ते हैं। क्योंकि हमारे गुरु ने हमेशा से एक बात कही है कि जो चार बातें आपके आगे आती हैं आपको दिमाग यहाँ पे लगाना पड़ता है कि कौन सी बात सही है और कौन सी बात सही नहीं है, उसमें से कौन सी चार बातें आप छांट सकते हो। जो चार बातें आप छांट सकते हो तो आप बहुत ही अच्छे भगत बन सकते हो, बहुत ही अच्छे किसी की पूछा देखने वाले साधक भी बन सकते हो, यानी कि जगत कल्याण के लिए आप बिल्कुल एकदम परफेक्ट बन सकते हो। तो इस मंत्र का थोड़ा बहुत विधि विधान मैं आपको बता देती हूँ। जैसे आप navratri के व्रत करते हैं उसी प्रकार से आपको व्रत करने हैं, व्रत वाला भोजन खाना है। जो भी आप पालन navratri के व्रतों में करते हैं सेम टू सेम आपको वही पालन इन व्रत में भी करना है। और अनुष्ठान, अनुष्ठान इसका सवा लाख का होगा। सवा लक्ष मंत्र जिस दिन आप पूरे कर लोगे, देखो नौ दिन में तो कोई सवा लाख मंत्र का जाप कर नहीं सकता, ये तो सभी जानते हैं। सवा लाख का जाप तो किसी से इकतालीस दिन में नहीं होता। अगर कोई चौबीसों घंटे जाप के ऊपर बैठता है ना, उसका घर का काम कोई करने वाला नहीं है। मैं स्पेशली यहाँ लेडीज़ों की भी बात करती हूँ और जेंट्स की भी, क्योंकि बहुत सारे भाई जो हमसे भी जुड़े हैं, जो बहुत सारे चैनल से जुड़े हैं या जो जुड़ना चाहते हैं, क्योंकि वर्किंग होते हैं, अपने परिवार के लिए उनको कमा के भी लाना होता है, कोई ऑफिस में काम करता है, कोई दिहाड़ी मजदूरी वाला होता है, किसी के बिजनेस है भाई, तो अपने किसी न किसी कार्य से हमेशा इंसान बाहर रहता ही रहता है, कोई काम सीख रहा है। तो ऐसे में कैसे आप इकतालीस दिनों में जो है सवा लाख मंत्रों का जाप कर सकते हो? बिल्कुल संभव नहीं हो पाता। तो आप नौ दिन आपसे जितना हो सकता है रात्रि का आप समय रखो इसमें, और सुबह ब्रह्म मुहूर्त का समय रखो। जितना जाप आप कर सकते हो इतना जाप करिए। संकल्प मत उठाइए कि मैं सवा लाख जपूंगा, इक्कीस हजार जपूंगा, इक्यावन हजार जपूंगा, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि कोई ना कोई काम निकल जाता है किसी दिन और हम जाप नहीं कर सकते। जो आप डेली संकल्प लेते हो उसका बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि हम जब भी हमेशा जाप करते हैं, अगर हम इकतालीस दिन की जोत जलाते हैं तो उसमें देखो मंत्रों का कोई संकल्प कभी नहीं लिया जाता, ना ही कभी बच्चों से दिलवाया जाता है संकल्प के आपको इतने ही मंत्रों का अनुष्ठान करना है, नहीं, जितना आपकी कैपेबिलिटी है। हर दिन हर मनुष्य जितने आप मंत्र कर रहे हो इतने नहीं कर सकता। सपोज करो अगर कोई ग्यारह माला डेली की कर रहा है तो ग्यारह माला एक दिन ऐसा भी होता है कि आप बिजी हो जाते हो, आपके घर में मेहमान आ जाते हैं, या फिर आप बीमार भी हो जाते हो, क्योंकि इकतालीस दिन का टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा होता है। तो इस प्रकार से आप जब भी कोई कार्य करने लगते हो तो उसमें नहीं हो पाता। आपको क्या करना है, आपको नौ दिन तक जितना भी आप जाप कर सकते हैं करें। उसके बाद आपको कंटिन्यूटी इसमें रखनी है, यानी कि रोज़ाना आपको एक माला तो कम से कम उतारनी है। और उस चीज़ को आप अगर डायरी में नोट कर सकते हो तो बहुत ही बढ़िया है, अगर माइंड में स्टोर करना चाहते हो तो माइंड में याद रखो कि हमने इतने मंत्र कर दिए हैं। जिस दिन आपका सवा लक्ष मंत्र जाप हो जाता है उस दिन आपको हवन इसका देना है। आप navratri में हवन मत दो, क्योंकि आप पहली बार मंत्र सिद्धि कर रहे हो। तो आपको जो है जब ये सवा लाख जाप हो जाए आपका, चाहे आप दो महीने में करो, चाहे तीन महीने में, चाहे छः महीने में, जिस दिन आप ये लिखते रहो कि मैंने इतना जाप इसका कर लिया पूरे श्रद्धा और भाव से, तो जब आप हवन करते हो, हवन में इसका एक दशांश की आपको आहुतियाँ डालनी है। किसी भी पंडित से आप हवन करवाओ, पहली बात तो हवन पंडित ही करेंगे क्योंकि उनको आचमन पता होता है, शुद्धिकरण पता होता है, विनियोग पता होता है, न्यास पता होता है, भोग लगाने की क्रिया पता होती है। हमें तो नहीं पता इन चीज़ों का। क्यों? क्योंकि हम इतने शास्त्रों को नहीं पढ़ते हैं, और अगर पढ़ भी लिया हमने तो एक डेढ़ घंटा तो इसी चीज़ में चला जाता है कि अब हम अपने शरीर का शुद्धिकरण करते रहें। तो पंडित जो होते हैं उनको शॉर्टकट में ये चीज़ें सारी जो है सिखाई जाती हैं और वो अच्छी तरह से हमारा हवन जो है करने में सक्षम होते हैं। तो आपको जब भी आपके सवा लाख ये जाप पूरे हो जाएं तो आपको अनुष्ठान करना है, यानी कि हवन करना है। और उस टाइम पीरियड के बीच में जब आप इक्यावन हज़ार से ऊपर टप जाते हो, जब आपका मंत्र जाप इक्यावन हज़ार से ऊपर चला जाता है, तो वो शक्तियाँ आपको स्वप्न के माध्यम से संकेत देना शुरू कर देती हैं सवा लाख जाप होने से पहले ही।
आप उन संकेतों को अगर समझ के अपनी जो साधना है, भक्ति है, उसमें सच्चे मन से लगे रहते हो तो आपको सवा लाख मंत्र पूरे होने से पहले ही माँ के आदेश होने शुरू हो जाते हैं। बहुत बच्चे पूछते हैं कि आपको आदेश कैसे होते हैं। आदेश इसीलिए होते हैं क्यों? क्योंकि हमने जो भी हमारे बच्चे हैं, जो शिष्य जुड़े हैं, उनको तो पता ही है कि हमने जो मंत्र दिया है, हम जो गुरु मंत्र भी देते हैं वो भी वैदिक मंत्र ही है या भक्ति का ही मंत्र है वो, उसमें कोई साबर मंत्र नहीं चलता। साबर मंत्र तो हम किसी भी कार्य को करवाने के लिए यूज़ करते हैं, उनकी साधनाएं, क्योंकि उनको सिद्ध करने के लिए ये नहीं है। वैसे तो सवा लाख जाप जब किसी मंत्र का हो जाता है उसमें तभी पूर्ण ऊर्जा आती है, परंतु साबर मंत्र क्या होते हैं, स्वयं सिद्ध होते हैं। अब हम लोग क्या किया, आज ही हमने मंत्र लिया, कल को हमने उससे झाड़ा लगा दिया, हम सोचेंगे पूर्ण आराम नहीं मिला। पूर्ण आराम इसलिए नहीं मिलता क्योंकि जब किसी चीज़ को बार बार जपोगे तभी उसके अंदर ऊर्जा प्रवाहित होती है। तो साबर मंत्रों की भी बहुत सारी श्रृंखला हमारे पास अवेलेबल है। जो जुड़े हैं बच्चे उनको तो टाइम टाइम पे हम देते रहते हैं। हनुमान जी का मंत्र है कार्य सिद्धि के लिए, और माता श्याम कौर मोहिनी का मंत्र हो गया, बाबा जाहरवीर का मंत्र हो गया, अलग अलग प्रकार के मंत्र हैं, वो तो खैर अलग चीज़ है, पर आप सभी के लिए ये मंत्र लेकर के आए हैं। पूरी श्रद्धा और भावना से आप जोत जलाइए और इस मंत्र का अनुष्ठान शुरू कर दीजिए। यकीन मानिए आपको सपने में हर तरह से आदेश शुरू होने शुरू होंगे जब आप माता रानी से इसकी अरदास लगा करके पूछोगे तो आपको सपना दिखाया जाएगा। स्वप्न के माध्यम से आपको पूरी चीज़ एकदम से जब आप उठोगे और रिकवर उसको करोगे तो आपको सभी चीज़ें समझ में आने लगेंगी। तो ये थी जानकारी मंत्र के बारे में। आशा करते हैं पसंद आई होगी सभी को। जय माता की।